सौ लोगों के पास इतना धन है जितना हिंदुस्तान के 55 करोड़ लोगों के हाथ में।
Rahul Gandhi जी कह रहे हैं कि हिंदुस्तान के सौ लोगों के पास इतना धन है जितना देश के पचपन करोड़ लोगों के पास है। मैं उनकी बात से समझ पा रहा हूं कि शायद वे जो टॉप मोस्ट हंड्रेड धनी लोग हैं उनके धन की बात कर रहे हैं, पर जो पचपन करोड़ की बात वो कह रहे हैं वह पचपन करोड़ उन सौ लोगों के बाद के पचपन करोड़ है या नीचे से पचपन करोड़ है? इस बात को Rahul Gandhi जी आप स्पष्ट कर दीजिए, और उस आंकड़े को भी अगर आप बताएंगे तो आपकी बात ज़्यादा प्रभावशाली हो सकती है कि आखिर जो सौ लोग हैं टॉप मोस्ट के या जो भी रैंकिंग उनकी हो, उनकी कुल संपत्ति, कुल धन कितना है, और पचपन करोड़ लोग जो हंड्रेड के बाद के पचपन करोड़ हैं या जो सबसे निचले पायदान पे व्यक्ति है, सबसे कम या कुछ नहीं रखने वाले, रुपया दो रुपया रखने वाले, वहाँ से फिर बढ़ते हुए क्रम में पचपन करोड़ लोगों के पास जो धन है उसका विवरण भी आप दे दीजिए। और Rahul Gandhi जी यह बात आप जरूर बताइए कि आपने केवल देश के टॉप मोस्ट हंड्रेड लोगों का धन क्यों देखा? कम से कम टॉप मोस्ट थाउजेंड लोगों का नाम आपको लेना चाहिए था कि देश की जो टॉप मोस्ट थाउजेंड लोग हैं उनके पास इतना धन है और कितना धन है ये भी आप बताएं। मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि आप आंकड़ों का अच्छे से अध्ययन करें और कृपा करके यह भी बताएं कि हिंदुस्तान के जो टॉप मोस्ट थाउजेंड लोग हैं धन के मामले में, उनके पास कितना धन है। और मेरी आपसे एक व्यक्तिगत गुजारिश है कि आप अपनी रैंकिंग भी बताएं कि आप टॉप थाउजेंड धनी लोगों में से हैं या उनके बाद आपकी रैंकिंग आती है। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आप तक पहुंच।